हालो एक क्लास में मैंने आपको मैंगेनेटिक फिल एक स्टेट वायर के लिए बता है कि किसी भी स्टेट वायर के लिए मेंगेनेटिक फिल का फार्मला नियू नट पाण 4 5 आईए पाने इन ब्रेकेट साइन 5 1 प्लस साइन 5,2 आज मैं आपको बताने जारा हूं डारेक्शन of Magnitude कि किसी भी स्टेट वायर के लिए अगर स्टेट वायर में करेंड का फ्लो रहा है तो उससे मैंनेटी फिल का जो डारेक्शन होगा वो किस और होगा इसमें सबसे पहला आपका रूल होता है राइट हैं थम रूल राइट हैंड थम के हल से हम पता कर सकते हैं कि हमारे पास म राइट हैंड रूल के लिए आपको याद क्या रखना है आपने राइट हैंड को इस प्रकार से करना है इसमें यह आपको पता रहे कि जो आपका राइट है यह इसका थम्ब है राइट है यह थम्ब आपका करेंड की तरफ होना चाहिए डारेक्शन आप करेंड की तरफ अग फ्रकार से अभे आपके पास कोई का कंडेक्टर ए yani स्टेट वायर है जिस में करेंट को ध्रकार से में आपका फ्लो हो रहा है कि इस point पर मालने यह .PEst फिल की खोना क्या है अपने राइट हैंड को उस प्रकार से करना है और गरेंट तो फंग के डिरेशन में रखना है जैसे इसमें आपका अपका डिरेक्शन में होगा और यहां की पॉइंट पर कोई तो आपको क्या करना इसी प्रकार से आपका क्या रहा है बाहर की तरफ आप बोलेंगे इस प्रकार से अपने राइट हैंड को करना और जिधर आपकी चारू फिंगर इस प्रकार से रोटेट करेंगे वही आपका डारेक्शन आप क्या कर लाएगा अगर यह नीचे की तिलब जा रहा है तो बोला जाएगा जिस डारेक्शन में आपका इसका निडल जाता है वह आपका डारेक्शन आप करेंट होता है और जो करते है और जो समय आपका थम्ह ऐसे रोटेट कर रहा है अगर आपका फ्रकार से होगा तो कि आपका थम का जूर्ड रोटेशन होगा उस रोटेशन का डारेक्षिन क्या प्रीनीन कर गाधर किस्ट प्रकार से रोटेट करें से स्टर्ट करने को यहां से अंदर जाएगा और इधर से आपका क्या आएगा भाहर की तरह बोल सकते हैं इस पॉइंट पर इनोड डारेक्शन क्या होगा अपको पता होना चाहिए नेस्ट हम स्टाट करते हैं कि हमारे पास कोई circular wire है एक circular loop है तो उसमें अगर current का flow हो रहा है तब आपका मेगनेटीव क्या होगा इस्टाट करते हैं उसको नेश्ट आपका टापिक है कि मेगनेटीव एड़े सेंटर आफ़ सर्कुलर करेंट लूप कोई आपके पास करेंट लूप है और उसके सेंटर पर आपको पता करना है कि मेगनेटीव फिल का मैगनेट्यूड एडिरेक्शन की सोर होना चाहिए तो यहां पर मैंने एक circular loop लिया है द्यान से देखें इस प्रकार से एक circular लूप लिया गया और इसमें करेंट का फ्लो माले जी यहां से इस वायर से स्टार्ट हो रहा है ऐसे घूमते वे करेंट ऐसे आपका क्लाक वाई जारेशन इस प्रकास से फ्लो कर रहा है अब हमें यह पता करना है कि इस पॉइंट पर इसके सेंडर पर मैंगनेटिफ फिल्ट कर डारेक्षन किस और हूगा विसका मैनी civ क्या होगा सबसे पहले हम डार्रेक्षन अगर ध्यान से देखें अगर हम इसको देखें तो इसके लिए करेंट आपका इस पॉइंट पर करेंता इन्वर्ट है तो अगर हम मैंगिकम粉 करेंगे haya उड़स्ट करेंगेmo Чan और अगर हम यहां पर इस वाले के लिए देखे, इस वाले के लिए देखे, करेंट आपका उपपकर data और करेंट तब भी आपका क्या जा रहा है इन्वर्ड डारेक्षन मे तो आप देखे, हर एक के लिए हरी करेंड के पॉइंट के मतलब ही होता है दारेक्शन में इंवडा ने तो आगल रहेगा करने के लिए आपको बाइव रोटुने हमें बताया था अगर आपको магणेटीटी फिल्प आपको find करना है कि तो आपको एक स्माल करेंट अलेमेंट लेना होगा और स्माल करेंट अल्मेंट के लिए मैंने यहां पर मान लिया कि मारे पास एक यह स्मॉल element है जिसका length मैंने suppose किया है deal और इससे अगर हम center को मिलाएंगे तो इसको बोल दिया जाएगा एक आपका वेक्टर है वेक्टर आर और इसका length है और ध्यान से देखेंगे तो आप यह कह सकते हो कि radius और area वेक्टर जो आपका current element है इनके 20 का angle आपका कितना है 90 degree radius और current element के 20 का angle क्या है 90 दिग्री तो सबसे पहले हम बायोशोट का यूज करते हैं बायोशोट का formula क्या होता है डी बी इस equal to mu naught upon 4 pi ideal sin theta upon में क्या होता है यही जानते है लेकिन हमें दिख रहा है कि यहाँ पे angle कितना है 90 दिग्री तो हम theta के place पर क्या रख देंगे 90 दिग्री तो हमें मिल जाएगा डी बी इस एक्वल टू मू नाट अपान 4 पाई आई इन्टू डी अल साइन नाटी की वैलू वन होते है उसको लिखना नहीं है अपान में क्या है आपका और स्कुर्ण यह मैगनेटिक फिल्ड की वैलू आ गई लेकिन यह स्मॉल एलिमेंट के लिए है अगर टूटल एलिमेंट के लिए निकालेंगे तो हम यह क्या करना पड़ेगा इंटेग्रेशन तो हम बोलेंगे टूटल कि मैगनेटिक फिल्ड एड दे सेंटर यह आपका क्या होना चाहिए बी इस इक्वल टू इंटेग्रेशन क्या डी वी तो कि यह आपका टूटल क्लो आपका सर्फेज टूटल सर्फेज लूप के लिए निकालेंगे तो small element का क्या करेंगे integral करेंगे और जब integral करते हैं तो value put up करते हैं डेवी की value आपके पास है मिउट अपन 4 पाई ideal आपान में क्या है आड़ स्कॉर यहां पर दिख रहा है मिउट अपन 4 पाई आपका constant term में है बहार आ जाएगा और यह भी आई आपका इसमें जो आपका current का फ्लो हो रहा है वह भी आपका constant है अपान में आड़ स्कॉर मतलर रेडियस भी हर जगां का क्या रहेगा फेक्स है तो हम कॉमन क्या ले लेते हैं आई अपान आड़ स्कॉर इंटेग्रेल के अंदर आपका बच्चे का डियल और यह डियल क्या है यही आपका small element जो आपका current element है अगर हम इंटेग्रल करेंगे तो यह टोटल लेंथ लिया जाएगा टोटल जब लेंगे तो इसके circumference के equal हो जाएगा और circumference आपको पता है circumference आपका होता है तो पाई आर तो हम इसको simplify कर रहे हैं तो दिखा देख रहा है कि पाई पाई कैंसिल टू टू यह कैंसिल एक आर भी आपका कैंसिल हो गया तो बच क्या रहा है बी इस इक्वल टू मिला आपको मिव नाट अपांड टू आई अपां आर और यही फार्मला होता है कि अगर हम किसी भी सर्कुलर लूप में सेंटर प्रमेगेटिक फिल्ट करेंगे तो फार्मला आएगा मिव नाट आई अपांड टू आर यह अगर बोल दिया जाए एक एक ही टर्न है वायर के तब अगर की ए नंबर आफ टर्म आपको माल लिया जाए कि कई सारे बäreको इस प्रकार से लपड़ कर बनाया गया है KOT कि सर्कुलर लूप room time है कि यह लेख लेते हैं मान लेते हैं नंदर आफ टर्म का कितना यहन है तो उस कंद्सन का है , congratulations mean मिल जाएगा, mu naught capital N I upon 2R, यह आपका circular loop के center पर magnetic field का power plan, यह derivation आपलोग prepare कर लें.